हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल एकेडमिक स्टडी पर, जो कि गणित और रीजनिंग की ट्रिक के लिए जाना जाता है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे algebra की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक, जो सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और आपको मैं वादा करता हूं कि आपका कोई भी सवाल algebra से कभी भी आपका गलत नहीं होगा। आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं कि पूरा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में बैठा दूंगा, आपको कभी नहीं भूल पाओगे, आपको गारंटी देता हूँ। दोस्तों ये वीडियो पूरा देखना, तभी आपके कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आएगा, एक एक चीज़ आपके माइंड में बैठ जाएगी। और दोस्तों इस वीडियो में आपके दो टाइप होंगे और दोनों टाइप में आपकी ट्रिक होंगी। तो चलते हैं टाइप नंबर वन पर। टाइप वन आपके सामने है, चलते सवाल पर। सवाल नंबर एक आपके सामने है। पहले सवाल में क्या पूछा गया है दोस्तों, अगर x की वैल्यू ग्यारह है तो आपको इतना बड़ा फाइंड आउट करना है, आप कैसे करोगे? अगर आप पुट करके करोगे तो आपको बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि इसमें x की पावर पाँच है, x की पावर चार है, कैसे पुट करोगे, इतना बड़ा वैल्यू कैसे निकालोगे आप? मैं आपको इसका तरीका बताता हूँ कैसे आपको ये सोल्व करना है। चलते हैं आगे। दोस्तों आपको करना क्या है मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। आप क्या करोगे, जो भी x की वैल्यू दी गई है उसी में इनको तोड़ लोगे, इसको भी, इसको भी, इसको भी और इसको भी। अगर आप इन तीनों चारों को तोड़ोगे तो क्या आएगा, बारह को आप क्या लिख सकते हो, ग्यारह और एक बारह। आप इसमें तोड़ लोगे किसको, इसको। फिर आप क्या करोगे, ग्यारह और दो तेरह, क्या ये आपने तोड़ लिया। फिर आपने इस बारह को तोड़ा, ग्यारह और एक बारह। आपको पता है माइनस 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 होते हैं हमेशा, लेकिन वो जुड़ जाते हैं आपस में, ये आपको याद रखना है। फिर हमने क्या किया, इस बारह को तोड़ा, क्या आया, ग्यारह और एक बारह, ये आपको समझ में आ गया होगा। फिर हमने क्या किया, x की वैल्यू पुट कर दी इस सारे में। x की वैल्यू जब पुट करेंगे तो क्या आएगा, ग्यारह की पावर पाँच, ग्यारह की पावर पाँच, ग्यारह की पावर चार, ये ऐसे बन जाएगा। ये आपको जब आप पुट करोगे आपको पता चल जाएगा। फिर क्या होगा, ये आपस में कट जाएंगे, ये आपस में कट जाएंगे, क्या बचेगा आपका, ये बचेगा एक तो, ये आपस में कट जाएंगे, फिर आपका ये बचेगा बस। और दोस्तों आपको एक बात बता दूं, यहाँ पर दो गुणे में ग्यारह की पावर तीन है और ग्यारह की पावर तीन है, जब इसमें से घटेगा तो एक ग्यारह की पावर तीन बच जाएगा। और ग्यारह की पावर तीन क्या होता है, ती, तेरह सौ इकतीस, इसमें छः जोड़ेगा तो राइट आंसर क्या आएगा, तेरह सौ सैंतीस। दोस्तों ये चीज़ करने में सिर्फ आपको एक से दो सेकंड या तीन सेकंड लगेगी आपको। अगर आपने इतना छोटा सा चीज़ कर लिया, आप इतना बड़ा बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे अगर आपने पुट किया, क्योंकि आपको x की पावर चार की वैल्यू कैसे निकालोगे आप। ये मेथड सबसे बेस्ट है। तो इसका राइट आंसर क्या आ गया दोस्तों, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इसका राइट आंसर आ गया दोस्तों तेरह सौ सैंतीस आपका राइट आंसर आ गया। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो गया। I hope आपकी ये ट्रिक समझ में आ गई होगी, दिमाग में बैठ गई होगी। सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, कोई भी सवाल आपका कभी नहीं छूटेगा, मैं आपको गारंटी देता हूँ। और दोस्तों अगर आपको गणित और रीजनिंग की ट्रिक पढ़नी है, एकेडमिक स्टडी आपके लिए बेस्ट है। अगर आप यहाँ से पढ़ोगे तो आपके सब कुछ समझ में आएगा। चलते हैं सवाल नंबर दो पर। सवाल नंबर दो, सवाल नंबर दो है आपके सामने दोस्तों, आप कैसे करोगे इसको। अगर x की, x की वैल्यू आठ दी गई हुई है और आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, आप कैसे करोगे? सिर्फ आपको कितनी देर में करना है, दो से तीन सेकंड में। कैसे करोगे आप, आपको आगे बता रहा हूँ ट्रिक आपको। दोस्तों ये ट्रिक है आपके सामने। अगर x की वैल्यू आठ है, आपको ये निकालना है, आप क्या करोगे, जो भी वैल्यू आपको पुट करने को देता है उसको तोड़ लो। नौ को तोड़ लो आठ में और एक में, यहाँ पे आपने तोड़ लिया। इस वाले नौ को कैसे तोड़ोगे, आठ और एक नौ, इसको तोड़ लिया। इस नौ को तोड़ो, माइनस आठ एक्स माइनस एक्स, इसमें आपने तोड़ लिया। अब आप आगे क्या करोगे, आठ पुट करके देखोगे इसमें क्या आएगा। अगर आप आठ पुट करोगे तो आपकी ये वाली लाइन बनेगी। आप क्या करोगे, आठ से आठ काट दोगे, इस आठ की क्यूब से आठ की क्यूब कट जाएगी, ये आठ का स्क्वायर आठ का स्क्वायर से कट जाएगा। आपका क्या बचेगा, माइनस के आठ बचेगा आपका, माइनस के आठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इतना ही टाइम लगेगा, आपके सामने बड़ा सवाल होगा लेकिन आपको टाइम कम लगेगा। यही खासियत है हमारी ट्रिक की, आपको कोई भी सवाल आपका गलत नहीं होगा, मैं आपको गारंटी देता हूँ। चलते सवाल नंबर तीन पर। I hope आपके समझ में आ गया होगा। चलते सवाल नंबर तीन। सवाल नंबर तीन क्या बोल रहा है, x की वैल्यू बारह है, आपको इतनी बड़ी वैल्यू आपको निकालनी है। आपके सामने चार ऑप्शन है, बारह, ग्यारह, तेरह और नोट डिफाइन। चलते ट्रिक पर, पूरा ट्रिक आपके समझ में आ जाएगा। दोस्तों आप जमाना ट्रिक का है, अगर आप ट्रिक से करोगे कोई भी सवाल आपका गलत नहीं होगा।
दोस्तों ट्रिक आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर थ्री की ट्रिक आपके सामने है। आप क्या करोगे, इस तेरह को तोड़ दोगे किसमें, क्योंकि आपकी वैल्यू कौन सी पुट करनी है, बारह पुट करनी है, तो आप बारह में तोड़ देंगे और एक में तोड़ देंगे, बारह और एक तेरह, इस तेरह को तोड़ेंगे बारह और एक तेरह, ये आपको पता चल गया होगा। जब आप इसमें बारह पुट करके देखोगे ये बारह इससे चला जाएगा, बारह की पावर चार, बारह की पावर चार, प्लस माइनस कट जाएंगे आपस में, ये प्लस माइनस कट जाएंगे आपस में, ये प्लस माइनस कट जाएंगे। आपका राइट आंसर क्या आएगा, ग्यारह आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। I hope आपके दिमाग में बैठ गई होगी ये ट्रिक। चलते हैं टाइप नंबर टू पर। टाइप नंबर टू, I hope आपके टाइप वन पूरा समझ में आ गया होगा, दिमाग में बैठ गया होगा, क्योंकि दोस्तों जब आप बड़े से बड़े सवाल को ट्रिक से करते हो तो आपका सब कुछ आसान लगने लगता है और आपको गणित और रीजनिंग आपको जितना भी ज़्यादा आप ट्रिक से करोगे आपको ये लगेगा कि हम तो सवाल जल्दी से कर पा रहे हैं, आपको कोई भी सवाल गलत नहीं होगा। यही बस खासियत है हमारी ट्रिक की। चलते हैं टाइप नंबर टू के पहले सवाल पर। दोस्तों टाइप वन का पहला सवाल आपके सामने है। सवाल में क्या बोला है इसने, दो की पावर सोलह माइनस दो की पावर एक प्लस वन, टू की पावर टू प्लस वन, टू की पावर फोर प्लस वन, टू की पावर एट प्लस वन। अब आप इसको सोल्व करोगे तो आपका राइट आंसर कैसे निकलेगा दोस्तों? अगर आप बेसिक से करना चाहोगे तो कैसे करोगे? आप क्या करोगे, दो की पावर सोलह यहाँ पे लिखा हुआ है, आप क्या करोगे, दो माइनस एक से डिवाइड करोगे और नीचे मल्टीप्लाई करोगे। आपको एक बात पता है, किसी नंबर में गुणा या भाग करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये चीज़ आपको पता है। तो हम क्या करेंगे, दो माइनस एक से भाग कर देंगे, दो माइनस एक से गुणा कर देंगे, ये हमने कर दिया, फिर ये आपका आगे बन जाएगा। और इससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, हम सब जानते हैं कि ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर एक फॉर्मूला होता है। ये फॉर्मूला हम इसमें लगाएंगे, कैसे लगाएंगे, two minus one, two minus two, एक तरह से क्या है, A minus B, A plus B, तो क्या बन जाएगा, टू का स्क्वायर माइनस वन। आगे हम जू का तू लिख लेंगे, चल गया पता। अब दो की पावर सोलह हम ऐसा कैसे लिखा रहने देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसमें लगाएंगे टू की ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा आपका, अगले में क्या बन जाएगा, टू की पावर एट माइनस वन, और ये आपका ऐसे का ऐसा लिखा रहेगा। अगले में क्या करेंगे, इन दोनों पे लगाएंगे हम, A plus A square minus B square का फॉर्मूला, तो क्या आएगा, टू की पावर सिक्सटीन माइनस वन, ये बन जाएगा। अंदर जब माइनस जाएगा तो क्या होगा, ये आपस में कट जाएंगे, आपका राइट आंसर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। दोस्तों अगर आप इतना बड़ा करोगे तो आपका आंसर नहीं आएगा। मैं आपको इसकी शॉर्ट ट्रिक बताने जा रहा हूँ। अब क्या बताने जा रहा हूँ, अब मैं आपको इसकी शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ कैसे करोगे आप। दोस्तों कभी भी आपको ऐसे कल-, ऐसा सवाल आपको कभी दिखे, आप क्या करोगे, आप जो इसकी आखिरी वो है, आखिरी पावर है टू की पावर एट और टू की पावर सिक्सटीन, अगर ये पूरा पूरा भाग हो रहा है, क्या सोलह आठ से भाग हो रहा है, भाग हो रहा है ना, तो ये भाग अगर पूरा पूरा भाग हो गया तो आपका राइट आंसर हमेशा क्या आएगा ऐसे सवाल का, आखिरी में क्या बचा हुआ है, वन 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 वन, तो इन सवाल का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, हमेशा वन होगा। इतना ट्रिक लगाना था बस आपको। अगर आखिरी पावर से पहले वाली पावर भाग हो रही है तो आपका राइट आंसर क्या बचेगा, क्योंकि बाद में क्या है वन वन वन, तो आपका राइट आंसर ऐसे सवाल का पेपर में देखते ही मार देना, आपको ऑप्शन चेक करने की भी जरूरत नहीं है, आपका राइट आंसर इसका वन हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। इतना बड़ा नहीं करेंगे, अगर इतना बड़ा करेंगे तो आप कभी भी सवाल नहीं कर पाओगे पेपर में, आपको गारंटी देता हूँ। I hope आपके समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर दो, ट्रिक नंबर दो। सवाल नंबर दो, सवाल नंबर दो आपके सामने है। आपको क्या पता चल रहा है दोस्तों, क्या बत्तीस सोलह से भाग हो रही है? सोलह से भाग हो रही है, ये आपको दिख रहा है। तो दोस्तों आपको इस सवाल में क्या दिख रहा है, क्या बत्तीस भाग कर दे रहा है, सोलह भाग कर दे रहा है बत्तीस को? जी हाँ कर दे रहा है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा इस सवाल का, बिना देखे वन वन बच रहा है बाद में, तो आपका राइट आंसर वन हो जाएगा ऐसे वाले सवालों का हमेशा। यह आपको याद रखना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, हमेशा वन हो जाएगा। बिना देखे आप एग्जाम में लगा सकते हो अगर आपका बाद वाली से शुरू वाला भाग हो रहा है। लेकिन आपको ये पैटर्न याद रखना है कि कैसा पैटर्न हमें सवाल में दिया हुआ है। ये टाइप टू है, टाइप टू ये आपको याद रखना है। टाइप टू के अनुसार हमारा राइट आंसर वन आ जाएगा हमेशा। चलते हैं सवाल नंबर दो पर।
सवाल नंबर तीन आपके सामने है दोस्तों, आप कैसे करोगे इसको भी। दोस्तों मैं आपको वैसा सवाल भी बताऊंगा जब आखिरी पावर से पहले वाली पावर भाग नहीं हो रही हो, तब आपको क्या करना है। अगर पहले वाली पावर बाद वाले से भाग नहीं हो रही, यहाँ पर क्या हो रहा है, भाग हो जा रही है, क्या सोलह डिवाइड हो रहा है आठ से? हो रहा है, तो आपका राइट आंसर वन आ जाएगा। ये आपको याद रखना है, यही आपकी ट्रिक है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आखिरी पावर से शुरू वाली भाग नहीं होगी तो आपको कैसे करना है। सवाल नंबर चार आपके सामने है, ये उसी टाइप का सवाल है जब शुरू वाली पावर बाद वाली से भाग नहीं होगी तब आपको क्या करना है। आपको क्या करना है ऐसे सवाल में, इसमें आप क्या करोगे, क्या दो की पावर एक, सॉरी दो की पावर एक और दो की पावर बत्तीस, क्या एक बत्तीस से भाग होगा? नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, अब इसमें मैं आपको आगे बताने वाला हूं। इसमें आप क्या करोगे, इसमें आपको करना है कि दो, दो minus one, two minus one से आपको डिवाइड करना है, टू माइनस वन से मल्टीप्लाई, ये आपने यहाँ पर कर दिया, आपका अंदर जो का तू आपका लिखा रह-, रहेगा। फिर आपको क्या होगा, आपको फॉर्मूला लगाना है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। जब आप ये फॉर्मूला लगाओगे तो क्या बनेगा, टू का स्क्वायर माइनस वन, ये आपका जू का तू लिखा रहेगा। फिर आप इन दोनों पे फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो आपका ये आ जाएगा, फिर जू का तू लिखा रहेगा आपका। इन दोनों पे फॉर्मूला लगाओगे तो आपका ये आ जाएगा, ये जू का तू आपका लिखा रहेगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब जब आगे आप लगाओगे ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो आपका क्या बनेगा, टू की पावर सिक्सटीन माइनस वन, टू की पावर सिक्सटीन प्लस वन, और ये आपका जू का तू लिखा रहेगा। अब क्या करोगे, इन दोनों पे वो फॉर्मूला लगाओगे, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो सोलह दूनी क्या होते हैं, बत्तीस होते हैं। टू की, टू की पावर बत्तीस माइनस वन, टू की पावर बत्तीस प्लस वन, ये आपका दो बन जाएंगे। अब इसमें ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे इन दोनों में, तो आपका क्या निकल के आएगा, बत्तीस दूनी चौंसठ, टू की पावर चौंसठ माइनस वन, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपकी बाद वाली पावर शुरू वाली पावर को डिवाइड नहीं कर रही है तब आपको ये चीज़ करनी है, ये उसके लिए मैंने बताई है। I hope आपका ट्रिक समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे। I hope दोस्तों आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी, आपने नोट भी कर लिया होगा, एक एक चीज़ आपके दिमाग में बैठ गई होगी। दोस्तों जो ये मैंने आपको ट्रिक बताई है ये सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपका कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, आपका कभी भी कोई भी सवाल आपका गलत नहीं होगा algebra से। और दोस्तों हम सुबह के टाइम पे गणित लेके आते हैं और रात के टाइम उसके दोपहर के टाइम पे हम, हम लेके आते हैं रीजनिंग, और रात को हम जीके जीएस लाइव लेके आते हैं नौ बजे। अगर आप डेली देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.